हाई वरे और स्वागत है आप सीक हमारी इस नए वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग के लिए हमेशा यूट्यूब रिलेटेड आइन टेक रिलेटेड जानकारी हमेशा लाता ही रहता हूं आज की भी वीडियो इसी प्रकार भी कुछ यूट्यूब रिलेटेड है आप लिञते हैं इससी डिस्क्लेइमर लगाने से क्या होता है या उस डिस्क्लेमर का क्या मतलब होता है या आप यदि अफ्यूदी प्लूट्यू शल्व कर दो लोग description लगाते हैं description लगाने का कोई बहुत बड़ा मकसद नहीं होता है और बहुत बड़ा मकसद भी होता है जिहां दोस्तों यह कुछ critical condition में लगा जाती है और कुछ अलग से ही YouTubers इसको लगाते हैं जो लोग भाया YouTube tips माल लिजे देते हैं वो YouTube के खिलाफ है बताना फिर भी आप अपने audience को उस बात को बताना चाहते हो उस knowledge को प्रोवाइड करना चाहते हो तो आप भाया उसे copyright disclaimer के अंतरगत प्रोवाइड करा सकते हो अपने audience को आप वीडियो बनाएए उस वीडियो प्रोवर नालेज दी दी भाया और जब आप अपने वीडियो को अपलोड यानि कि इडिट करिए भाया तो इडिटिंग में ही वहाँ पे आप लोग copyright disclaimer लगा देजिए इससे का होगा जब आप लोग वीडियो अपलोड हो जाएगा और आप कोई भी वीडियो देखेगा तो भाया आपके वीडियो में ही copyright disclaimer उसको सबसे पहले मिल जाएगा और आप description में भी copyright disclaimer लिग देजिए इस यूटूब को भी लगा यह जो वीडियो है यह knowledge purpose के लिए बना है इससे भाया कोई भी किसी प्रकार के किसी को हानी पहुंचानी की कोई बात नहीं हो रही है यह यूटूब टिप्स वाले के लिए हो गई कुछ लोग होते हैं भाया जो कि अपना music का channel बनाय रहते हैं ringtone का channel बनाते हैं status का channel हो गयरा बनाते हैं तो लोग भी किसी दूसरे company music use करते तो उनको भी भाया जिस company को music use करते हैं उस company को ride देना पड़ता है या आप लोग कापी लाइट disclaimer से भी उसकी मदद ले सकते हो copyright disclaimer का मदद लेने से आपके वीडियो का copyright claim तो आएगा बट उससे आपको ज़्यादा कुछ दिकत नहीं होगी और भाया एक critical condition होते हैं माल लिजे कोई ऐसी news आ गई जैसे आप लोग टेक लेटर भी बनाते हो तो नहीं नहीं जानकारी भी अपने YouTube चैनल पर प्रवाइड करा पर फिर भी आप उस news को अपने audience को देना है बहुत साथ इसे जानकारियों होती है आप लोग समझ लिजेगा माल लिजे आप अपने audience को जानकारी प्रवाइड करा चाओ बट रहादी आप उस बारे में वीडियो बना के अपने audience को प्रॉपर समझा दोगे तो हो सकता है अपने वीडियो में copyright disclaimer लगा देना होगा अपने भाईया जो आपका description वीडियो का उसके भी आप लोग copyright disclaimer लिग देना होगा इसे क्या होगा YouTube समझेगा भाईया ये जो वीडियो बना है ये only for only knowledge purpose के लिए बना है इसे किसी भी प्रकार की किसी को जान माल हानी की कोई नुक्स नहीं होगा तो इस प्रकार से भाईया आपका वीडियो भी बचा रहेगा आपका YouTube चैनल भी बचा रहेगा और भाईया आप अपने आडियंस को एक अच्छे तरीके से नालेजी प्रवाइड करा पाएंगे तो आयोप आप लोग copyright disclaimer लगाने का मतलब होता है वह क्या होता है इसका मैंने पहली बता था बहुत बड़ा मतलब भी होता है बहुत छोटा मतलब भी होता है बट यदि आप लोग एक जेनुइन content प्रवाइड करा रहे हो अपने चैनल पर भाईया अपने आडियंस को आप लोग को copyright disclaimer कोई जोत नहीं है बट कोई-कोई वीडियो होते हैं ज आप लोग को copyright disclaimer लिखा मिल जाएगा सिंपल सुख से copy कर लेजिए और आपने description में paste कर दीजिए तो यार बस आज की इस वीडियो में इतना ही आयोप आप लोग वीडियो नालेज बल लाग होगी वीडियो कुछ नालेज मिला हो वीडियो कुछ आप लोग सीख्यों तो माई